वाइफ प्रेगनेट है लड़की है अबोर्शन करना था यह कैसे बात कर रहे हो आपको नहीं लड़का नहीं लड़की चाहिए थी तो फिर क्यों करा रहे हो अबोर्शन? क्योंकि रेप हो जाएगा इसका मैं यह नहीं चाहता कि इसका रेप हो जाएगा आइम सो सारी डॉक्टर मैं नवेद बोल रहा हूँ रेडियो मिर्ची से और मुझे मालूम है कि आपके पास कॉल्स आती होगी लेकिन उनकी बजा यही होती होगी कि मैं दहेज नहीं दे सकता यह में लड़की को पढ़ा नहीं सकता लेकिन अब कॉल्स आया करेंगी और वजा यह हुआ करेगी डॉक्टर कि मैं अपनी बच्ची को पैदा नहीं होने देना चाहता कि इसका रेप हो सकता है दिल्ली में आठ महीने की बच्ची का रेप हुआ आठ महीने की बच्ची होती कितनी अगर वो तंदुस्त ना हो इनसान के एक हाथ में आ जाती है उसका रेप हुआ है मैंने आपका वक्त भी ले लिया लेकिन मैं बताना चाहरा हूँ सब को कि ये होने लगेगा वरना इस चीज़ को बंद करवा दो मेरी समझ में नहीं आता है ये स्ट्रोगन लेकने के बाद लोग खुश हो जाते है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ क्यों? क्यों हम पहले ही जाहिर कर देते हैं कि बेटिया कमजोर हैं पड़ी लिखी भी नहीं है इनको बचाना भी है ऐसे स्टोगन क्यों नहीं मनते कि बेटे को बताओ और ना माने तो थपड लगाओ और जितने लोग इस बात को मानते थे ना कि लड़की घार से बाहर निकलती है तो रेप होता है उसके रिष्टेदार ने बेडरूम में गुसके उसकी बच्ची के साथ रेप किया जब इसके माबाप ने इस बच्ची को देखा तो खून में लटपत पड़ी थी पूरा हॉस्पिटल गूंज गया थे इसकी चीक से और हिंदो मुस्लिम आप करते रहिए अपना काम एक दूसरे को बुरा भला कहने में और जलूस निकाल के एक दूसरे को मारने में अगर शर्म है ना थोड़ी सी तो इनसे ज़ादा खतरनाक जो हमारे मुलक में हो रहा है कि बच्चीयों के रेप जो करते हैं उन जानवरों को जाके सबक सिकाओ इतनी भीड ले जाकर और कोई बताने की जरूरत नहीं है किसी को कि लड़कियां किसी से कम नहीं होती है सौ करोड की आबादी में अगर एक इनसान भी मेरी आवाज सुमराएं नहीं और इसको ये लगता है कि लड़कियां देर रात घर से बाहर निकलती है तो रेप होते हैं तो मुझसे बात कर ले मैं गसम का रहा हूँ अगर इसमें मुझे हरा दिया इस चीज़ में तो जिन्दगे में कभी रेडियो पे नहीं आउँगा और अपनी आवाज नहीं सुनाँगा